Hello everyone, welcome to the YouTube channel of Hopes and Dreams Universal School. Subscribe our channel and press the bell icon button to get the notification of our new videos. Thank you.
Hello students, today we read eighth chapter our food. आज हम हमारे खाने के बारे में पढ़ने वाले हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब हम स्कूल से घर जाते हैं या हम लोग प्लेइंग करते हैं तो हम लोग काफ़ी टायर्ड हो जाते हैं, थक जाते हैं। तो फिर हम लोग क्या करते हैं, मम्मा से बोलते हैं, मम्मा कुछ जल्दी से खाने को दो क्योंकि तो हम थक चुके हैं, है ना। हमें लेज़ीपन सा, आलसी सा हो जाता है कि हम बस कहीं यहाँ पे बैठ जाते हैं, कभी वहाँ बैठ जाते हैं। तो वो किस लिए होता है? वो होता है हमारी ईटिंग हैबिट्स की वजह से, क्योंकि हम अच्छे से प्रॉपरली हमारा खाना है जो वो हम अच्छे से नहीं खा पाते हैं। आप लोग बच्चे हो तो आप क्या करते हो कि कभी खाना खाया, कभी नहीं खाया, कभी टीवी देखते हुए खाना खाया, कभी मैगी, कभी नूडल्स, कभी चाउमीन, है ना, कभी बर्गर, यही सब। बट अगर हम जितना हेल्दी फूड्स खाते हैं, जितना हम फ्रूट्स वेजिटेबल्स खाते हैं, हमें उतनी ही एनर्जी आती है और हम लोग उतने ही एक्टिव रहते हैं। तो आज हम इस चैप्टर में इसी चीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं कि हम हमें खाना कैसे खाना चाहिए, हमें खाना कब खाना चाहिए और क्या खाना चाहिए। Okay, let's start our reading. Sunny return home from school. Sunny जब घर आया स्कूल से, ही लुक्ड वेरी डल। वो बहुत थका थका लग रहा था। मदर, मम्मा ने पूछा, Sunny what happened, why are you so dull? Sunny क्या हुआ, तुम ऐसे उदास थके थके क्यों हो? सनी, डोंट नो मदर, मुझे नहीं पता, but I am feeling very weak, पर मैं बहुत कमज़ोर फील कर रहा हूँ अपने आप को। Mother, did you did you eat your lunch today? मम्मा ने पूछा, बोला क्या तुमने आज लंच खाया? सनी, नो मदर, नहीं मम्मा। मदर, वाई नॉट, क्यों नहीं खाया? सनी, डिडंट फील लाइक, मुझे अच्छा नहीं लग रहा कुछ। Mother, if you don't eat food you will become dull and weak. अगर आप खाना नहीं खाओगे तो आप उदास, कमज़ोर, डल हो जाओगे, थके थके से लगोगे। Sunny, if I eat food, अगर मैं खाना खाऊंगा, do I become active and strong, तो क्या मैं एक्टिव और स्ट्रॉन्ग हो जाऊंगा? तो अब देखो ये मदर और जो सनी की कन्वर्सेशन थी उसमें मदर ने उसको कितने अच्छे से समझाया और सनी देखो कितना गुड बॉय था कि उसने मम्मा की बात मान भी ली। इसी तरह से आपको भी डेली अपना खाना टाइम पे खाना चाहिए। ये नहीं है कि मुझे ये अच्छा नहीं लगता, मुझे ये अच्छा नहीं लगता। एवरीथिंग जो आपकी मामा बनाती है वो आपके लिए हेल्दी ही बनाते हैं, इसलिए आपको वो चीज़ खानी चाहिए।
Mother, yes, food makes you strong and healthy. हाँ, खाना तुम्हें स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बनाता है, स्वस्थ बनाता है। It gives you energy, ये तुम्हें एनर्जी देता है। And helps you to grow, और तुम्हें ग्रो करने में भी हेल्प करता है, बड़ा करने में। अगर आप अच्छा डाइट नहीं लोगे तो आप कमज़ोर हो जाओगे, जिससे आपके बोन्स स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे तो आप बढ़ोगे कैसे? सनी, ऑल राइट मदर, ठीक है। I will eat food regularly, मैं डेली खाना खाऊंगा regularly. Can you tell me more about food? क्या आप मुझे खाने के बारे में कुछ और बता सकती हैं? Mother, we eat different kinds of food. हम बहुत अलग, हम अलग अलग तरीके का खाना खाते हैं। ये तो है नहीं ना कि सभी फ्रूट्स ही खाते हैं, सभी वेजिटेबल्स ही खाते हैं। हम लोग बहुत अलग अलग तरीके का खाना खाते हैं, जैसे फर्स्ट फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। आपको पता है हम जितना फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाएंगे, हमारी जो बोन्स है, हमारी जो मसल्स है, वो उतनी स्ट्रॉन्ग होंगी, क्योंकि फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ये रॉ फूड है, कच्चे फूड है, तो ये फ्राई भी नहीं होते हैं ना। तो जितने हम कच्चे रॉ मटेरियल, रॉ फूड्स खाएंगे तो उतने हम हेल्दी और स्ट्रॉन्ग होंगे। Rice, dal, roti, curries and curd. Rice, dal, roti, curd और करीज। करीज क्या होती है? जो रस्सेदार सब्जी, जैसे मम्मा तरी वाली सब्जी बनाते हैं, जैसे आप बोलते हो ये तो सूखी ड्राई सब्जी है, ये तो सूखी सब्जी है, ये तरी वाली है, तो वो करीज होती है। ब्रेड, बटर एंड जैम, आप लोग ये भी खा सकते हैं। Fish, meat and eggs, only some people eat. आपको पता है फिश, मीट और एग्स है, ये हर कोई नहीं खाता, ये सिर्फ कुछ लोग ही खाते हैं। और जो लोग फिश, मीट और एग्स खाते हैं वो नॉन वेजिटेरियंस होते हैं, और जो ये फूड नहीं खाते हैं वो वेजिटेरियन कहा जाता है, उन्हें शाकाहारी कहा जाता है। Do you know eggs contain the highest quality food protein? क्या आपको पता है कि एग्स में सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है? Chocolates, ice cream and sweets, ये तो सब बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। We drink milk, juice and soups. वहीं पर आपको मिल्क, जूस और सूप पीना अच्छा नहीं लगता। मिल्क के लिए तो बहुत आपकी मम्मा आपको प्रेयर करती है कि नहीं प्लीज़ आप ड्रिंक करो, बट आपको पता है जितनी आप मिल्क ड्रिंक करोगे उतने आपके टीथ स्ट्रॉन्ग होंगे, आपकी बोन्स स्ट्रॉन्ग होगी। ज़्यादा मिल्क अगर ड्रिंक करोगे ना तो आप जल्दी जल्दी से बड़े हो जाओगे। Sunny, when should we eat food? तो सनी ने पूछा कि मम्मा हमें खाना कब खाना चाहिए? Mother, we have our breakfast in the morning. हमें मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करना चाहिए, नाश्ता करना चाहिए, जो कि हमारा एट टू टेन ओ क्लॉक के बीच हो जाना चाहिए। We have our lunch in the afternoon. हमें दोपहर का खाना जिसे लंच कहा जाता है वो दोपहर को करना चाहिए। दोपहर का खाना आपको एक या दो बजे से पहले खा लेना चाहिए। We have our dinner at night. और हमें रात में डिनर करना चाहिए, रात का खाना खाना चाहिए, जो हमें आठ बजे तक खाना खा लेना चाहिए। बट आजकल टाइम ज़्यादा लेट हो जाता है तो आपको नौ बजे से बाद नहीं खाना चाहिए कुछ भी।
Okay, जब भी हम कोई रात का हमें जो भी खाना खाना होता है तो वो हमें सोने से टू आवर्स पहले खाना चाहिए ताकि वो अच्छे से हमारा डाइजेस्ट हो जाए। We should eat clean and fresh food. हमें हमेशा साफ और फ्रेश फूड ही खाना चाहिए। Food should be kept in clean covered vessels. हमेशा खाने को ढक कर रखना चाहिए। Sunny, mother I like noodles very much. मम्मा मुझे नूडल्स बहुत पसंद है। Is it is it a good food? क्या ये अच्छा खाना है? मदर, नो सनी, नहीं बेटा, because it is not healthy, क्योंकि ये हेल्दी नहीं है। अच्छा ठीक है, नूडल्स अगर आप खा लोगे तो क्या होगा, वो सिर्फ आपकी टंग के टेस्ट के लिए है, है ना, बट वो आपके लिए हेल्दी नहीं है, वो आपके कोई काम नहीं आएगी। Now let me tell you about some good eating habits. अब मैं तुम्हें कुछ खाने की अच्छी आदतों के बारे में बताती हूँ। Eat your food slowly and on time. आपको हमेशा अपना खाना धीरे धीरे और टाइम पे खाना चाहिए। ये नहीं है कि आप नाश्ता तो बारह बजे कर रहे हो और दोपहर का खाना आप चार बजे खा रहे हो, नहीं, हमें हमेशा खाना धीरे धीरे खाना चाहिए और टाइम पे खाना चाहिए। Chew your food well. आपको हमेशा अपना खाना चबा चबा कर धीरे धीरे खाना चाहिए। आप कोई एनिमल्स तो हो नहीं कि खाना माउथ में रखा और अंदर निगल लिया, है ना, स्वेलो नहीं करना। आपको हमेशा चू करके धीरे धीरे चबा चबा कर खाना खाना चाहिए। Eat your food at regular intervals. आपको एक टाइम पीरियड के अंतराल के बीच में ही खाना खाना चाहिए। ये नहीं है कि आपने अभी खाना खाया और पाँच मिनट बाद फिर खाना, पाँच मिनट बाद फिर खाना, नहीं। आपको हमेशा अपना खाना अंतराल दे के, थोड़ा टाइम दे दे के खाना चाहिए। Wash your hands before and after eating food. आपको हमेशा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद अपने हैंड वॉश करने चाहिए। Eat clean and fresh food. हमेशा साफ और स्वच्छ खाना खाना चाहिए। Eat plenty of fruits and vegetables. ज़्यादा मात्रा में आपको फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाने चाहिए। एक तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाने से क्या होता है कि हमारा पेट जल्दी भर जाता है और ये हमें हेल्दी भी रखते हैं। लास्टली, अंत में always remember to rinse your mouth after eating. और हमेशा खाना खाने के बाद अपना माउथ वॉश करना नहीं भूलना चाहिए, कुल्ला करना नहीं भूलना चाहिए। Now will you eat food regularly? अब तुम क्या अपना खाना रेगुलरली खाओगे, रोजाना खाओगे अच्छे से? Sunny, yes I will eat food regularly and become strong and healthy. हाँ, मैं अपना खाना रेगुलरली खाऊंगा और एक स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बनूंगा, स्वस्थ और मजबूत बनूंगा। मदर, वेरी गुड। अब देखो कितना समझदार था सनी कि उसने अपनी मम्मा की सारी बातें मानी और उसकी मम्मा ने कितनी अच्छी अच्छी हैबिट्स बताई हैं। तो आपको भी उन्हीं हैबिट्स को अपनाना है और सनी की तरह ही अच्छा बेबी बनना है, अच्छा स्टूडेंट बनना है जो अपनी मम्मा की कही हुई बातों को मानता है। तो आपकी मम्मा या पापा भी आपको जो भी खाने के बारे में इंस्ट्रक्शंस देते हैं या कोई भी इंस्ट्रक्शंस देते हैं तो आपको वो सनी की तरह ही मानने चाहिए। Okay, now we read अब हमने इस चैप्टर में क्या क्या रीड किया है? Food make us strong and healthy. Food हमें मजबूत और हेल्दी बनाता है। Food gives us energy and help us to grow. Food हमें एनर्जी देता है और हमें ग्रो करने में हेल्प करता है। We have our lunch in the afternoon. We have our breakfast in the morning. We have our dinner at night. We should eat clean and fresh food. हमें हमेशा क्लीन और फ्रेश फूड ही खाना चाहिए और अच्छा फूड खाना चाहिए, हेल्दी फूड खाना चाहिए। आपको जंक फूड नहीं खाना है। ओके स्टूडेंट, तो अब आपको ये मैम की बात याद रखनी है और अच्छे से इस चैप्टर को रीड करना है। If you have any problem please write on comment box. Goodbye.